दोस्तों नमस्कार, मैं प्रवीण prakritik Gaon से आप सभी का स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग? हमारी फैमिली कैसी है? हमारा परिवार कैसा है? दोस्तों आशा करते हैं कि सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अच्छे से अपना machali palan बहुत प्यार से और बहुत बेहद तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों कुछ लोगों का जो हमारे फैमिली के कुछ मेंबर्स हैं, कुछ जो किसान भाई हैं, जो हमारे मित्र हैं, जो हमसे जुड़े हुए हैं, उनका पूछना था कि सर हमको इस चीज़ का बड़ी कन्फ्यूजन है कि हम अपनी मछली को Veg दाना खिलाएं कि Non Veg दाना खिलाएं। दोस्तों आज की वीडियो में इसी के ऊपर लेकर के आया हूं कि अपनी मछलियों को कौन सा दाना खिलाएंगे, Veg या Non Veg, और साथ ही साथ हम ये भी बताएंगे कि Veg दाने और Non Veg दाने में क्या फ़र्क होता है। दोस्तों सबसे पहली चीज़ जान लेते हैं कि मछली को अपने कौन सा दाना दें, Veg या Non Veg. दोस्तों आप जब भी machali palan करने जा रहे हैं तो सबसे पहले ये डिसाइड कर लीजिए कि हमको किस तरह की मछली का पालन करना है, और ये देखिए कि आप जो मछली का पालन करने जा रहे हैं वो कौन सी कैटेगरी में आती है, हार्बीवोरस या कार्निवोरस। मतलब हार्बीवोरस मतलब इसमें जो होता है प्लांट प्रोटीन ज़्यादा होता है हार्बीवोरस कैटेगरी में, और इस तरह की कैटेगरी में जो है हमारी कार्प मछलियाँ आती हैं, जैसे आईएमसी हो गई, एग्जीक्यूटिव कार्प हो गई, ये सब जो मछलियाँ होती हैं ये हार्बीवोरस होती हैं और इनको जो है Veg दाने ज़्यादा पसंद होते हैं, और जो कैटफिश होती है उसको Non Veg दाने ज़्यादा पसंद होते हैं। तो सबसे पहले आप ये डिसाइड कर लीजिए कि कौन सी मछली का पालन करना है और वो मछलियों का कौन सा फेवरेट दाना है, Veg कि Non Veg. उसी तरह से आप डिसाइड करेंगे कि हमको Veg दाना खिलाना है कि Non Veg दाना खिलाना है। दोस्तों आशा करते हैं पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अगली चीज़, Veg दाने और Non Veg दाने में क्या डिफरेंस होता है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहला चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है हमारी कॉस्ट। सबसे पहली चीज़ कि Veg दाना जो होता है उसकी कॉस्ट लो होती है, मतलब उसका खर्चा कम होता है, उसका दाम कम होता है, जबकि Non Veg दाने का दाम ज़्यादा होता है। दोस्तों ऐसा नहीं कि इसका दाम कम है तो हम सिर्फ और सिर्फ जो है Veg ही दाना खिलाएं, ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। जिस मछली का जो फेवरेट दाना है, जिस तरह की मछली का पालन कर रहे हैं, उसी के हिसाब से आप डिसाइड करिएगा कि हमको Veg खिलाना है कि Non Veg खिलाना है। तो जो है Veg दाने का दाम जो है लो लो होता है, कम होता है, जबकि Non Veg का ज़्यादा होता है। जो हमारा Veg दाना होता है वो ईजिली डाइजेस्टिबल होता है, मतलब बहुत जल्दी पच जाता है, जबकि वो जो Non Veg कैटेगरी का जो दाना होता है वो थोड़ा टाइम लेता है पचने में।
अगर पर्यावरण के नज़रिए से बात करें तो Veg दाना जो होता है हमारा ज़्यादा इको फ्रेंडली होता है, मतलब पर्यावरण के बिहेवियर के हिसाब से वो ज़्यादा सही होता है हमारा जो Veg कैटेगरी का दाना होता है। क्यों? क्योंकि इसमें सोयाबीन मेन सोर्स होता है प्रोटीन बनाने में, और जो सोयाबीन होता है इसमें क्या है कि अगर आप सोयाबीन अगर आप यूज करेंगे प्रोटीन की मात्रा बनाने में तो आप जो है सोयाबीन नेचुरल चीज़ है तो हमारे किसान भाइयों को भी बढ़ावा देंगे, क्योंकि किसान भाई हमारे सोयाबीन की खेती करते हैं। तो एक तरह से Veg दाना खिलाते हैं तो आप किसान भाइयों का भी ज़्यादा प्रमोट करते हैं, और ये दाना जो है नेचुरल होता है, इसीलिए ये ज़्यादा इको फ्रेंडली होता है हमारे पर्यावरण के। जबकि नॉनवेज में ऐसा नहीं है, वो कम इको फ्रेंडली होता है। दोस्तों Veg दाना बनाने के लिए, दाना या खाना कुछ भी कहें, Veg दाना बनाने के लिए लेस ट्रीटमेंट की रिक्वायर्ड होती है, मतलब कम ट्रीटमेंट करता है, करना पड़ता है जब हम Veg दाना बनाते हैं तो। जबकि Non Veg दाना बनाने के लिए हमको ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। अगर हम Veg दाना खिलाते हैं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हमारी मछलियों में कम होता है, जबकि जब Non Veg जो होता है उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन का चांस ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि हम हाई डेंसिटी की मछलियाँ Non Veg खाना खाती हैं, जैसे हमारी प्यासी मछली हो गई। तो दोस्तों ये सब कुछ डिफरेंस थे जिस जो Veg और Non Veg दा, दाने को डिफरेंट में डिफरेंस अंतर बताते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं कि हम Veg दाना जो है ईजिली पच जाता है, कम पैसे का मिलता है और ज़्यादा इको फ्रेंडली है, और इसमें सोयाबीन जो है मेन सोर्स होता है प्रोटीन का, और जो है इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन कम होता है। तो ऐसा नहीं कि ऐसा है तो हम जो है कि Veg ही दाना खिलाएं अपनी मछलियों को। दोस्तों आप अपनी मछलियों के फेवरेट Feed के बारे में जान लीजिए। जो भी मछली का पालन करने जा रहे हैं आप जानिए कि किस मछली को कौन सा दाना पसंद है, उसी हिसाब से आप दाने को प्रीफर करिए। प्यासी मछली को Veg दाना खिला देंगे तो आप क्या होगा कि प्यासी मछलियाँ बहुत धीरे-धीरे आपकी बढ़ेंगी, कम टाइम में अच्छा प्रोडक्शन आप नहीं पा पाएंगे, क्योंकि प्यासी मछलियों को Non Veg दाना ज़्यादा पसंद है, ये हाई डेंसिटी की मछलियाँ होती हैं। तो प्यासी मछलियों को जो है Non Veg ही दाना खिलाएंगे तभी जो है अच्छे समय पे और उचित समय पे और उचित साइज की होंगी। तो दोस्तों आपके बहुत सारे अगर क्वेश्चन होंगे, आशा करते हैं कि क्लियर हो गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हमारे कमेंट बॉक्स में करके पूछ सकते हैं। और मछली की ऐसे छोटे-छोटे टिप्स के लिए हमारे चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा। हाँ, अगर आपके फ्रेंड्स सर्कल में, आपकी फैमिली में कोई और machali palan करता है तो उसको भी ये वीडियो बढ़ाइएगा, क्योंकि ज्ञान हमेशा बांटने से बढ़ता है। बस यही ध्यान रखिए कि आप किसी को ज्ञान दीजिए तो सच्चा ज्ञान दीजिए, आधा अधूरा ज्ञान मत दीजिए। और हमेशा याद रखिए कि अगर आप ज्ञान को बांटते हैं तो हमेशा ज्ञान आगे बढ़ता है और आप ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि हम ऐसे छोटे-छोटे टिप्स आप तक पहुंचा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।